सब्सक्राइब करता आपके इस अपने यूटूब चैनल मेक मनी गुरूपर आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले कुछ चार ऐसे कॉमन मिस्टेक्स के बारे में जो कि जनरली हर एक ट्रेडर जनरली करता है मैं ट्रेडर यहां पर इसलिए यूज करता है और जिसको नौ कर लो बैल अगर लेकर करके सेफ कर लो यहां पर आपको फ्री में टेक्निकल इसका कोर्स में जो कि आपको प्लेइलिस में जाकर एक टुछ बेसिक ट्रेडर अब पर नबर भी में तो आप मुझे वहां से कॉंटाइक भी कर सकते हो फिलाल इस वीडियो के तरफ हम बढ़ते स्टेटीॉन छार मथ्यों बात करने वाले तो सबसे पहला जो मिस्टेक लोग करते है ट्रेंड को नहीं पैचानते वह कि सबसे पहले अगर आप ड्रेडर और हो अगर आप टेक्निकल पर यो तो सबसे पहले में हैं, डाउं ट्रेंड में हैं, या साइट वे में जा रहा है, इतना यहांद रहे कि जब भी मार्केट था चाहां होता है, वहाँ पर हम ट्रेट नहीं करते हैं, चाहे फिर वह टेकनुक आलनिसी स्था कि इतना वी बड़ा तो सबसे हो आपको लांग टरम चार देखना होगा और उसको आपको देखना होगा क्या मार्ट कि ट्रेंड का शोकर है अगर वह डाउंकर तॉम बेसिकली डाउंकरूंकर जो फायदा उटा स्टार्ट अप करने वाला है यह सब चीज आपको पता जलते विद्ध हलब आफ टेक्निक अलेसर जो कि हमने पूरी सीरीज में बता है जो कि आपको प्लेलिस में मिल जाएंगा सेकेंड जो को मिस्टेक्स ट्रेडर करता है वो यह होता है कि आप ट्रेडर अपना रिस्क टुर सिंपल सा चीज़ है मान के चलते हो कि आपने कोई चीज़ को परचेस किया है आपने एक्जामबल देता हो मैं रिपल को परचेस किया है रिपल का आपको देखना है कि स्टॉप लोस कहा पर है स्टॉप लोस बुलने का मतलब यह है कि ऐसा पॉइंट जहां से मार्केट का ट्र डाउन में breakout हुआ तो हमारा stop loss हो cut करके निकल जाएंगे और up में जाएंगा तो हम इसको profit book करेंगे तो इसको calculate कैसा करना है इतना है है जितना आपका stop loss हो उसका double आपका profit हो चाहिए यानि जितना आप risk ले रहे हो उससे जादा उससे double या कम सिकम उतना आपका reward होना चाहिए ब reward की जो chances है वो double होना चाहिए जितना आप risk ले रहे हो तो या उसमें आप trade कर सकते हो वना आप trade ना करो बहुत से लोगों को मैं जी देखा हूँ कि वो stop loss ऐसी जगा यूज करते एक percentage के टाइप में यूज करते हैं बोलते हैं हम 2% 3% stop loss यूज करें जो कि बिलकुल भी sense की उ रहा हूँ उससे double इसमें reward मिल सकता है यानि अगर नहीं मिल सकता है तो आपको trade नहीं लेना उस इसको आपको avoid करना है तिसरा हमार पास point है वो यह है कि हमें से सबसे जादे trader इस तरह trade करते हैं कि वो अपना सारा पैसा को एक particular coin में लगा देते हैं जिसको एक बोलते हैं कि सा आपको trade करने के लिए पैसा चीए और पैसा अगर स्टक हो चुका है तो आप आगे अपने trade को नहीं बढ़ा सकते हो तो कभी भी पूरा पैसा हम एक trade में नहीं डाला है आपके पैसे को आपको तीन से चार अलग अलग इससे में divide करना है इसको पर अपने channel पर वीडियो है ज किना अगर आप crypto trading कर रहे हो तो इससका आपको बिल्कुल भी ध्यान रखना होगा लास्ट और जो मैंने इपॉर्ण चीज होता है जो कि मैंने notice किया हूँ कि आप अपना mind use नहीं करते हो बहुत से लोग मैं देखा हूँ जो इवन टेक्निकल ट्रेडर है they are not using their own mind एक चीज आपको बता दो हर एक बंदे का अपना strategy हो तो हर एक बंदे का अपना ट्रेडिंग करने का style होता है अगर आप यह सोचेंगे कि मैं पैसा गेन कर सकते हो तो ऐसा बिल्कुल नहीं है तो अपना mind को use करने obviously बात है अगर आप सीख रहे हो तो पहले सीखने कि उस strategy या उस चीज लोग जो जादा loss करते हों किसी और के सुनने और कहने पर loss करते हैं तो ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है आपको बस अपना mind यूज करना अपना mind आप अब यूज करने जब आपको बस technical skills है technical knowledge होंगा simple सा चीज़ से एक मैना अगर आप मेरे course को देख रहे हो तो दो मैना क प्रैक्टीस करो और तीसरे या चौते मन से आप जाको ट्रेडिंग लाइफ अकॉर्ट करो लेकिन वहाँ पर भी आपको बिल्कुल साओधाने से ट्रेड करना है जो मैंने पहले टॉप त्री जो बताया हो इसमें कि आपको सबसे पर ट्रेंड देखना है सब्सक्राइब को आपको मैनी को प्रॉपली मैनेश करते हुए डिस्पिरिंग के साथ ट्रेड लगा रहा है तो यह जाकर आप उसमें प्रॉफिट गेन कर सकते हुए और आप मेरे हिसाब से एक मैना प्रॉफिट करोंगे और बागी के दो मैना लॉस को अगर आप अपने इसके अलावे चार एकpic को अगर आफ आफ आवाइड करेंगे अगर आप चार भीजब कर लियोफ लो तो इसको अनुक्र कर दो इसको अपने फीट कर वो अपने दिमाग में तो चार मिस्टेक है को कट अपकरना है US को कट अब कि हम अच्छे तरीके से trade कर सकें तो गाइस उमीद करता है आपको इसके रिलेटर कुछ भी कॉमें या कुछ भी questions होता है तो comment box में comment कर सकते हो प्लस आपका सुझाओ देना चाहो तो comment में अपना दे सकते हो कि आप किस topic के related वीडियो देखना चाहते है तक ही मुझे भी idea है कि आप कौनसे topic पर आपको समझ में नहीं आ रहा है और कौनसे topic के आपको समझने की जरूर रहते है तो वीडियो को इह एंड करना चाहों गाइस thank you so much for watching this video, Assalamualaikum, Allah Hafiz and Jai Hind